परकिसान बाई यो बाजार रिपोर्ट केनल पर में हेमन्त यादव आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं जप्रुमाना मंदी में है 18 सेतंबर 2024 हो चुका है और मौसम की बात करें तो मौसम बादल हलके फुल के चाहे हुए है और हम है राजधानी ट्रेडिंग कंपनी बु सब्सक्राइब यह देख सकते हैं अच्छी वाल टीक माल की देखने को मिल रहे हैं चलिए लेते हैं बुरी भाई से आज का ताजा अफडेट कैसे हो सर आज प्याज में क्या आपडेट देखने को मिला है तेजी है या मंदी रूपे पूजिशन डाउन है दो तीन रूपे डाउन देखने को मिल रहे हैं बिल्कुल जो पचास रुपे विकरा था वह 47-47 प्याग है और जिसमें नए प्याज की गाड़ें बहुत ज्यादा है निया कम से 10-15 गाड़ी नए प्याज आज बिल्कुल बिल्कुल शार तो उसकी वज़े से भी थोड़ा मार्केट डाउन देखने लुजान जो है नए में चला गया गिराग जो है नए प्याज पकड़ने लगया नए की पोजिशन भी 40 रुपे 45 रुपे कोई माशक और लाट पसंद कर रहे हैं तो 47 48 बिल्कुल बिल्कुल शार आज 47 48 वह विकरें जो जादा सुपर वियाई प्याज की वज़ार ज्यादा यह यह जो मैंने परसूनंग चास प्चास प्याज बेचे थे वह प्याज आज 45 वाला अगर बात करें नीचे में क्या है उपर में क्या पोजिशन बनी चाली से 45 की बजार ही पकड़ो भाई साथ और पूर्णा साइज का थोड़ा साथ थोड़ा एक आथ रुपए उपर विक्ता है एक रुपए दो रुपए तीन रुपए वह 45 46 47 48 बिल्कुल और सर 42 रुपए है 45 बोलो 45 में एक राग एक कर्टा नहीं तो ला रहा है अच्छा जी और राजस्तान वाले साथ राजस्तान भी बजा रहे है बहुत चालीज ब्यालीस रुपए बढ़िया मतलब कोई ज्यादा एक्स्ट्रा सुपर लाट हो तो वह सकते किसी बाव भी जाए बा अगर वहारी बहुत ओर है वह ब्याइस अब चालीज बहुत नहीं है और आज टोपड़े में क्या पोजिशन है यह आप टोपड़े में ढूंब हो ज्यादा आज चोपड़े वी 30 बतिस यह हैं तो तो सर आवक जो नए पयाज कि है उसके नवचे तोड़ा से जघ्रावड देखने को मिली है कुछ मंडिया खुल गी है हाँ सब जगे माल आज गिराक की माल पकड़ नहीं रहा है गों रहा है चक्कर गाट रहा है पर माल ले नहीं रहा है जो एंपी का माल हम 45 बोलते हैं तो गिराक 40 से उपर उसके दाम नहीं लगाता है अच्छा यह दो रुपर बढ है उनको भी पड़ता नहीं है क्या लाग रहा है सर बजार और जाएगा या अपर यह ऐसे चलता रहा है जो चार पांच रुपर प्याज में उपर नीचे होना कोई बड़ी बाद नहीं कोई चीज 50 रुपर किलो हो जाए तो उसको 45 होने में देर नहीं लगती और 55 होने में अपनी दुकान नमबर 26 मुवाना मंदी चैप हो जालो जी धन्यवाद आपका भी धन्यवाद याद